सीखने की शुरुआत श्वेतांबरी शर्मा के साथ। नमस्कार दोस्तों, मैं श्वेतांबरी शर्मा, स्वागत है आपके इतिहास क्षेत्र के जिन परिचय से जुड़े मेरे चैनल SONE KI CHIDIYA No. 1 में। इस चैनल को शुरू करने का मेरा उद्देश्य इतिहास के प्रसिद्ध क्षेत्रों के साथ साथ गुमनाम क्षेत्रों को भी आपके सामने लेकर आना था। इतिहास के पन्नों में कहीं खो गए हैं, चर्चा में नहीं है। दोस्तों, इतिहास से रिलेटेड मेरे यह वीडियोस न केवल स्कूल, कॉलेज और जनरल कंपटीशन की तैयारी कर रहे स्टूडेंट्स के लिए फ़ायदेमंद है, बल्कि हर उम्र के लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिशियरी है, क्योंकि इससे न केवल आपको भारत बल्कि विश्व इतिहास को भी जानने में काफ़ी मदद मिलेगी। दोस्तों, आज के इस वीडियो में जिस महान क्षेत्र के बारे में मैं बात करने वाली हूँ, उन्हें मुगल सम्राट जहांगीर ने अपने बेटे की मदद करने के जुर्म में तरह तरह के यातनाएं देकर टॉर्चर करके मौत के घाट उतार दिया। मैं बात कर रही हूँ सिखों के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव के बारे में, जिन्होंने मानवीय आदर्शों को कायम रखने के लिए अपने आप को बलिदान दे दिया। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इनके जीवन से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण एवं रोचक घटनाओं के बारे में। ऐसा माना जाता है कि इनका जन्म 15 अप्रैल 1563 ईस्वी को अमृतसर में गोइंदवाला सोंधी खत्री परिवार में हुआ था। इनके पिता सिखों के चौथे गुरु रामदास और इनकी माता का नाम भानी जी था। इन्होंने गुरु अमरदास से गुरुमुखी की शिक्षा, गोइंदवाला साहिब धर्मशाला से देवनागरी, बेनी पंडित से संस्कृत, अपने एक चाचा मोहरी से गणित और अपने दूसरे चाचा मोहन से ध्यान लगाने की विधि सीखी। इनके गुणों को देखकर, यानी इनके मानवीय और आध्यात्मिक गुणों को देखकर, इनकी कर्तव्य निष्ठता को देखकर, इनके सहृदयता को देखकर इनके पिता रामदास ने महज 18 वर्ष की उम्र में ही 1 सितंबर 1581 ईस्वी को इन्हें सिखों के पांचवें गुरु का पद दिया। इस, इस पद को धारण करने के बाद इन्होंने अपने भाई गुरुदास के साथ मिलकर गुरु ग्रंथ साहिब की रचना की, जिसमें 30 रागों में से 2218 शब्द इन्हीं के हैं। वो न केवल एक आध्यात्मिक गुरु और उपदेशक थे, बल्कि एक समाज सुधारक भी थे। उन्होंने सती प्रथा का कड़ा विरोध किया, साथ ही उस समय समाज में फैले अंधविश्वास और आडंबरों पर भी प्रहार किया। इसलिए आध्यात्मिक क्षेत्र में इन्हें एक ऊंचा स्थान प्राप्त है। इनके सबसे बड़ी देन है स्वर्ण मंदिर, जिसे कि हरमंदिर साहब कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, अमृतसर में स्थित सिखों के पवित्र तीर्थ स्थल स्वर्ण मंदिर इन्हीं की देन है। चलिए दोस्तों, बात करते हैं जहांगीर ने इन्हें किस तरह से टॉर्चर करके मार डाला। जहांगीर सत्ता पर आसीन होते ही कट्टरपंथी को अपना रखे थे, यानी वो केवल अपने धर्म के अलावा किसी दूसरे धर्म के ना तो रिस्पेक्ट करते थे और ना ही मानते थे। इसीलिए जब उनके बेटे खुसरो ने उनके खिलाफ विद्रोह किया, तब उनका साथ गुरु अर्जुन देव ने दिया। फिर क्या था, जहांगीर उन पर क्रोधित हो गए और 28 मई 1606 ईस्वी में इन्हें परिवार सहित पकड़ने का हुक्म दे दिया। 30 मई 1606 ईस्वी में ये पकड़े गए और इन्हें गर्मी के दिन में लाहौर में गरम तावा पर बिठा दिया गया। उसके बाद इनके ऊपर गरम गरम रेत और गरम तेल को डाला गया। ये उस यातना को सहन नहीं कर सके और ये मूर्छित हो गए, यानी कि बेहोश हो गए।
उसके बाद इन्हें बेहोशी की हालत में ही रावी नदी में फेंक दिया गया। मृत्यु से पहले इनके मुख से जो आखिरी शब्द था वो ये था कि तेरा किया मीठा लागे, हरि नाम पदारथ नानक मांगे। इस वर्ड को बोलने के बाद ये सदा के लिए खामोश हो गए, यानी मृत्यु की गोद में समा गए। दोस्तों, सिखों के पांचवें गुरु गुरू अर्जुन देव की जीवनी आपको कैसी लगी ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।